नए साल में बिहार से झारखंड की दूरी महज कुछ घंटे की रह जाएगी। जानेंगे इस वीडियो अपडेट में नई रेलवे लाइन पर सीआरएस को लेकर क्या है अपडेट और कब होगा स्पीड ट्रायल। इस वीडियो को शुरू करते हैं उससे पहले हमारे चैनल को नहीं किए सब्सक्राइब तो कर ले सब्सक्राइब। दरअसल इस वीडियो के माध्यम से आज हम बात करेंगे रांची से कोडरमा वाया पटना के बीच नई रेल लाइन का क्या है अपडेट। इस नई रेलवे लाइन के बारे में पूरी जानकारी चलिए शुरू करते हैं। नए साल में रांची से पटना की दूरी 100 किलोमीटर तक कम होने वाली है, जिससे लगभग दो घंटे की बचत होगी। इससे न केवल दोनों राज्यों की राजधानी एक दूसरे से रेल नेटवर्क से नज़दीक हो जाएगा, बल्कि सफ़र भी बेहद रोमांचक होगा। घने जंगल और पहाड़ियों से घिरे इस रेलवे लाइन पर चार सुरंगें और पांच बड़े ओवरब्रिज के साथ साथ बत्तीस घुमावदार मोड़ से होकर यह ट्रेन गुजरेगी। इस रूट में कई सारे रेलवे स्टेशन भी दिए गए हैं और इसके साथ ही बताया जाता है कि रांची से कोडरमा तक बिछाई गई नई रेलवे लाइन से जल्द नए साल में यात्रा प्रारंभ हो जाएगा। 20 दिसंबर को रेल संरक्षा आयुक्त सीआरएस कर सकते हैं और इस नए रेलवे लाइन का स्पीड ट्रायल किया जा सकता है। इसके साथ ही पूर्व मध्य रेलवे की ओर से भी लगातार तैयारियां की जा रही है। ग्रीन सिग्नल मिलते ही ट्रेनों का संचालन भी शुरू हो जाएगा। उम्मीद करते हैं कि नए साल में इस रूट होकर रांची से पटना के बीच ट्रेन भी चलने लगेगी। रांची से कोडरमा तक लगभग 200 किलोमीटर लंबी रेलवे लाइन है, जो कि एक बड़ा हिस्सा पूरा हो चुका है। और इस रेलवे लाइन के कंप्लीट हो जाने के बाद सिधवर से सांकी तक 27 किलोमीटर रेल मार्ग पर इंजन चलाकर रेलवे ने दो चरणों में ट्रायल भी पूरा कर लिया है। पूर्व मध्य रेलवे के महाप्रबंधक बताते हैं कि सिधवर से सांकी रेलवे लाइन का निरीक्षण पूरा हो जाने के बाद अब केवल सीआरएस निरीक्षण ही शेष है। 20 दिसंबर को भी स्पीड ट्रायल हो जाएगा और इसके बाद रिपोर्ट आते ही नए साल में इस रूट पर ट्रेनों का संचालन भी शुरू हो जाएगा। रांची से पटना जाने वाली अभी ट्रेन जो चलती है वो बोकारो और गोमो होकर चल रही है। दोनों शहरों के बीच दूरी लगभग 408 किलोमीटर की है। ऐसे में नई रेलवे लाइन चालू होते ही रांची से पटना की दूरी बेहद कम हो जाएगी, जिससे पैसेंजरों को समय की बचत और रोमांचक सफर के साथ बेहतर सुविधाएं मिलेगी। तो ये था आज का लेटेस्ट वीडियो अपडेट। यह वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में बताएं। इस वीडियो को शेयर करें और चैनल को करें सब्सक्राइब नई ट्रेनों के अन्य अपडेट के लिए।